Hello and welcome my dear students. हम लोग बुक स्नैपशॉट्स की third story Ranga's marriage discuss कर रहे थे। उसमें हमने थोड़ा सा पार्ट अभी डिस्कस कर लिया है। जो डिस्कस किया है उसकी एक ब्रीफ सी रिकैप्चुलेशन हम करते हुए चलते हैं। इस स्टोरी के जो लेखक हैं वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं अपने गांव को, इसलिए उन्होंने एक डेढ़ पेज में तो अपने गांव की खूबियों के बारे में ही डिस्कस किया है या हमें बताया है, और बताया है कि उनका गांव होसाहाली बहुत ही खूबसूरत जगह है। और फिर होती है शुरू रंगा की कहानी। रंगा गांव के अकाउंटेंट का बेटा है और उस लड़के की खासियत ये है कि वो गांव का पहला लड़का है जो शहर पढ़ाई के लिए गया है। और जब वो फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा लौट करके आता है अपने गांव, तो लोग जितने भी लोग हैं खूब भीड़ में उसके घर की तरफ को जाते हैं ये देखने के लिए कि उस लड़के में क्या परिवर्तन आए हैं, शहर जाके उसमें क्या-क्या चेंजेस आई हैं। तो अब हम उसके आगे पढ़ेंगे। Seeing so many people there, Ranga came out with a smile on his face. इतने सारे लोगों को वहाँ देख करके रंगा अपने चेहरे पे मुस्कुराहट लिए बाहर आया। He, uh, had we all gone inside, अगर हम सब लोग अंदर चले गए होते, the place would have turned into what people call the black hole of Calcutta. तो वो जगह, रंगा का जो घर था, वो कलकत्ता का ब्लैक होल बन जाता। अब ये आपके लिए शायद नई टर्म है या आपने हिस्ट्री में पढ़ा भी हो शायद। तो ये घटना है 19 जून 1756 की, जब नवाब, जब ईस्ट इंडिया, इंडिया कंपनी बहुत पावरफुल नहीं थी भारत में, तो नवाब सिराजुद्दौला ने विलियम फोर्ट में बहुत सारे विदेशियों को कैद कर लिया था और वहाँ पर एक कोठरी थी जहाँ पर युद्ध करने वाले सैनिकों को सत, 170 के आसपास सैनिक जो थे वो एक कोठरी में बंद कर दिए गए थे और रात भर में घुटन के कारण उन लोगों में से बड़े सारे लोग जो थे वो मर गए थे। इसीलिए उस घटना को ब्लैक होल ऑफ कैलकाटा कहा जाता है। तो यहाँ पर लेखक आप लोगों को बता रहा है कि अगर हम लोग सब अंदर चले गए होते उस छोटे से घर के अंदर, तो वो जगह ब्लैक होल ऑफ कैलकाटा बन जाती, यानी कि बड़े सारे लोग वहाँ घुटन के मारे मर जाते। Thank God it did not. भगवान का बहुत शुक्र है कि ऐसा नहीं हुआ। Everyone was surprised to see that Ranga was the same as he had been six months ago when he had first left our village. हर कोई सरप्राइज था, हैरान था ये देख करके कि रंगा बिल्कुल वैसा ही था जैसे वो छः महीने पहले था जब वो पहली दफ़ा गांव छोड़ करके गया था। An old lady who was near him, एक बूढ़ी औरत जो उसके नज़दीक ही खड़ी थी, ran her hand over his chest, उस औरत ने अपना हाथ रंगा की छाती के ऊपर फेरा, लुक्ड इनटू हिज आईज, उसकी आंखों के बीच में झांकी, एंड सेड, और बोली, the Janevada is still there. जनेवड़ा, जनेऊ जिसको हम कहते हैं, हिंदू लोग जो गले में पहनते हैं या कमर तक जो जाता है उसको जनेऊ, जनेवड़ा। Is still there. और क्या बोलती है बूढ़ी औरत कि जनेऊ अभी भी वही है। He has not lost his caste, अभी तक इसने अपनी जात को खोया नहीं है, यानी कि जनेऊ पहना हुआ है रंगा ने, इसलिए वो अपने धर्म पे पूरा उतरा है या जाति पे पूरा उतरा है। She went away soon after that, उसके बाद वो जल्दी ही वहाँ से चली गई। रंगा लाफ्ट, रंगा हंसा। Once they realized that Ranga still had the same hands, legs, eyes and nose, जब भीड़ ने ये समझ लिया कि रंगा के वही हाथ, वही टांगें, वही आंखें, वही नाक है, the crowd melted away away वो जो भीड़ थी वो मेल्ट अवे कर गई, गायब हो गई, like a lump of sugar, बिल्कुल वैसे ही जैसे चीनी का कोई ढेला गुम हो जाता है, गायब हो जाता है, इन अ चाइल्ड्स माउथ, एक बच्चे के मुंह के अंदर। I continued to stand there, मैं वहीं खड़ा रहा। <clears throat> After everyone had gone I asked, जब सब लोग चले गए मैंने उससे पूछा, how are you Rangappa, Rangappa तुम कैसे हो? Is everything well with you, क्या सब कुछ ठीक है? It was then, only then that Ranga noticed me, कहते तभी रंगा ने मुझे नोटिस किया। He came near me, वो मेरे नज़दीक आया, and did a namaskar respectfully saying, और मुझे नमस्कार किया और बड़े रिस्पेक्टफुली, बड़े सम्मान के साथ बोला, I am all right with your blessings, मैं आपके आशीर्वाद से, ब्लेसिंग से बिल्कुल ठीक हूँ। I must draw your attention, draw attention होता है ध्यान खींचना, टू this aspect, aspect पहलू, ऑफ रंगा's कैरेक्टर। लेखक यहाँ कहता है कि रंगा के चरित्र के इस पहलू की तरफ मुझे आपका ध्यान खींचना चाहिए या ध्यान दिलाना चाहिए। He knew when it would be to his advantage, advantage लाभ, टू टॉक टू समवन। अब लेखक यहाँ कह रहा है कि रंगप्पा को, रंगा को इस बात का पता होता था कि कौन आदमी उसके फायदे का या उसके काम का हो सकता है। एंड राइटली असेस्ड, असेस करना होता है अनुमान लगाना, पीपल्स वर्थ, वर्थ कीमत, मूल्य, और वो बहुत अच्छे से किसी भी व्यक्ति की या लोगों की कीमत आंकता था। As for his namaskara to me, जहाँ तक बात है उसके नमस्कार करने की मुझे, he did not do like any present day boy, उसने आजकल के लड़कों की तरह नहीं किया मुझे नमस्कार। With his head up towards the sun, standing stiff like a pole without joints, jerking, jerk करना झटका देना, his back as if it was either a wand, wand जादू की छड़ी को कहते हैं, वैंड मतलब छोटी सी छड़ी, और अ वॉकिंग स्टिक।
अब लेखक यहाँ पर आप लोगों को बता रहा है कि आजकल के लड़के जो हैं वो किस तरह से नमस्कार करते हैं। लेखक कहते हैं कि आजकल के लड़के नमस्कार करते वक्त अपना सर सीधे ऊपर सूरज की तरफ़ को रखते हैं और एक खंबे की तरह खड़े रहते हैं स्टिफ कठोर बन करके और खंभा भी कैसा जिसमें कोई जॉइंट्स कोई जोड़ ना हो और जब वो नमस्कार करते हैं तो झटका देते हैं अपनी पीठ को इस तरह से जैसे कि उनकी पीठ कोई जादू की छड़ी हो या वॉकिंग स्टिक हो या चलने वाली बेंत हो। Nor did he merely merely सिर्फ़ फोल्ड his hands उसने न तो सिर्फ़ अपने हाथ ही फोल्ड किए मतलब हाथ जोड़े, हाथ ही नहीं जोड़े ही बेंट लो वो नीचे झुका टू टच my feet मेरे पैर छूने के लिए। May you get married soon तो तुरंत लेखक ने आशीर्वाद दे दिया, भगवान करे तुम्हारी जल्दी ही शादी हो जाए। I said blessing him मैंने उसे आशीर्वाद देते हुए कहा। After exchanging a few pleasantries I left exchange का मतलब होता है आदान प्रदान करना। प्लेजेंट्रीज अच्छी टिप्पणियाँ या जब हम मिलते हैं और बड़े प्यार से एक दूसरे से बात करते हैं, उनको प्लेजेंट्रीज कहते हैं। लेखक कह रहे हैं कि कुछ देर वहाँ खड़े होकर के हम लोगों ने एक दूसरे के साथ बड़े अच्छे से बातचीत की और उसके बाद I left मैं वहाँ से चला गया। That afternoon उस दोपहर बाद when I was resting Ranga came to my house जब मैं आराम कर रहा था, रंगा मेरे घर आया with a couple of oranges in in his hands कुछ ऑरेंजेस अपने हाथों में लिए, कुछ संतरे अपने हाथों में लिए। अ जेनरस जेनरस दयालु काइंड कंसीडरेट दूसरे की फ़िक्र करने वाला। फेलो रंगा एक बड़ा दयालु और दूसरे की फ़िक्र करने वाला लड़का था। It would be a fine thing to have him marry settle down and be of service to society I thought लेखक ने मन ही मन सोचा, मैंने सोचा कि बहुत अच्छा होगा कि अगर इस लड़के की शादी हो जाए सेटल डाउन ये बस जाए and be of service of society और समाज की सेवा करे, ऐसा मैंने मन ही मन सोचा। फॉर अ वाइल थोड़ी देर के लिए we talked about this and that हमने इधर उधर की बातें की। Then I came to the point तब मैं मुद्दे पे आया। Rangappa when do you plan to get married Ranga, तुम शादी करने की, कब शादी करने की प्लानिंग है तुम्हारी? कब योजना है? I am not going to get married now he said और उसके बदले में रंगप्पा क्या कहता है? I am not going to get married मैं अभी शादी नहीं करने वाला हूँ। Why not लेखक को बड़ा अफसोस हुआ कि क्यों नहीं शादी कर रहा तो वो पूछते कहते क्यों नहीं? I need to find the right girl Ranga का जवाब आता है I need to find the right girl मुझे सही लड़की ढूंढनी है। I know an officer who got married only six months ago मैं एक अधिकारी को जानता हूँ जिसने छः महीने पहले ही शादी की है। He is about thirty वो लगभग तीस साल का है and his wife is twenty five और उसकी पत्नी पच्चीस साल की है। I am told ऐसा मुझे बताया गया है। They will be able to talk lovingly to each other अब यहाँ रंगा ये कहना चाहता है कि वो दोनों मच्योर हैं, अनुभवी हैं, इसलिए they will be able to talk lovingly to each other वो एक दूसरे से प्यार से बात करने के लायक होंगे। Let us say I married a very young girl मान लीजिए मैं एक बड़ी छोटी लड़की से शादी कर लेता हूँ। She may take my word spoken in love as word spoken in anger तो ना समझी के कारण हो सकता है कि जो शब्द, जो बातें मैं उससे प्यार में कहूँ, वो सोचे कि मैंने उससे गुस्से में कहा है। रिसेंटली हाल ही में अ ट्रूप ट्रूप होता है एक दल, एक ऐसा दल जो किसी विशेष उद्देश्य के साथ कहीं यात्रा करता है। जैसे कोई करतब दिखाने के लिए, जैसे सर्कस के लोग जाते हैं, थिएटर के लोग जाते हैं तो उनका जो ग्रुप जाता है उसको ट्रूप कहा जाता है। हाल ही में a troupe in Bangalore stage the play Shakuntala. हाल ही में एक दल आया था जिसने शकुंतला नाम के नाटक का मंचन किया। There is no question of Dushyant falling in love with Shakuntala if she were young. तो शकुंतला के प्यार में कभी भी दुष्यंत पड़ता ही नहीं अगर शकुंतला बहुत छोटी होती तो। Like the present day brides आजकल की दुल्हनों की तरह। ये पुराने, थोड़े पुराने समय की बात है तो उस समय लड़का लड़की की शादी थोड़ी जल्दी कर दी जाती थी, इसलिए रंगा को वो आइडिया बड़ा पसंद नहीं है। What would have happened to Kalidasa's play अगर शकुंतला कहते बहुत छोटी होती तो कालिदास के नाटक का क्या होता, ये नाटक बनता ही नहीं। If one gets married, अगर कोई शादी करता है, it should be to a girl who is mature. तो ऐसी लड़की से शादी करनी चाहिए जो मच्योर हो, जो अनुभवी हो, जो समझदार हो। अदरवाइज अन्यथा one should remain a bachelor, अन्यथा उस व्यक्ति को कुंवारे ही रहना चाहिए। मतलब शादी करनी है तो किसी समझदार लड़की से करे, अन्यथा कुंवारे रहें। That's why I am not marrying now, और इसीलिए मैं अभी शादी नहीं करूँगा। Is there any other reason? अब लेखक पूछ रहा है, कहते क्या कोई और कारण भी है? A man should marry a girl he admires. अब रंगा फिर से अपने विचार व्यक्त कर रहा है शादी के बारे में। वो बोलता है एक आदमी को, एक पुरुष को ऐसी लड़की से शादी करनी चाहिए जिसे वो एडमायर करता है, जिसे वो पसंद करता है। एडमायर करना ऐसे प्रशंसा करने के लिए इस्तेमाल होता है, यहाँ एडमायर करना पसंद करना। What we have now are arranged marriages. अब जो हम लोग कर रहे हैं वो है अरेंज्ड मैरिजेस। ये तो आप लोग सभी समझते ही हैं कि अरेंज्ड मैरिज क्या हुई, जो ऐसी शादी जो घर के बड़े बूढ़े करवाते हैं। How can one admire a girl with a milk stain, stain धब्बा दाग, on one side of her face and wetness on the other, or so young that she shouldn't even know how to bite her fingers. To bite one's fingers होता है शर्माना।
अब रंगा कह रहा है, कोई भी व्यक्ति जो है, कोई भी लड़का, ऐसी लड़की जिसके चेहरे की एक साइड दूध के धब्बे पड़े हों और दूसरी साइड गीली हो, ऐसी लड़की को कैसे पसंद कर सकता है? या फिर वो इतनी छोटी हो कि जिसे शर्माना भी ना आता हो ढंग से, तो ऐसी लड़की से कौन शादी करेगा? One a neem fruit, the other a bitter gourd. Bitter gourd करेला। अब लेखक कह रहा है, एक तो करेला उस पर नीम चढ़ा। Exactly Ranga said laughing. Ranga भी हँसते हुए बोला, हाँ बिल्कुल सही बोला। I was distressed that the boy who I thought would make a good husband has decided to remain a bachelor. Distressed, निराश। I was distressed. मैं निराश हुआ क्योंकि जिस लड़के को मैं सोचता था कि वो एक अच्छा पति बनेगा, उसने कुंवारे रहने का निर्णय लिया है। After chatting for a little longer, Ranga left. थोड़ी देर और बात करके रंगा वहाँ से चला गया। I made up my mind right then that I would get him married. और तभी मैंने अपना मन बना लिया कि मैं इस लड़के की शादी करूँगा। रामाराव नीस, नीस भतीजी, प्रिटी गर्ल, प्रिटी आकर्ष आकर्षक girl of eleven had come to stay with him. Ramarao की भतीजी जो एक आकर्षक लड़की थी, वो उसके साथ रहने के लिए आई थी। She was from a big town, वो बड़े शहर से थी। So she knew how to play the veena and the harmonium. इसलिए उस लड़की को पता था कि वीणा या हारमोनियम किस तरह से बजाया जाता है, वीणा और harmonium. She also had a sweet voice, और इसके साथ साथ उस लड़की की जो आवाज़ थी वो भी बहुत मीठी थी। Both her parents had died, उसके माता पिता दोनों मर चुके थे। And her uncle had brought her home, और उसके चाचा उसे घर ले आए थे। Ranga was just the boy for her and she the most suitable, suitable उपयुक्त, ब्राइड फॉर हिम। लेखक ने मन ही मन सोचा कि रंगा ही बिल्कुल वही लड़ वही लड़का है जो उसके लिए उपयुक्त है और वो वो दुल्हन है जो रंगा के लिए उपयुक्त है। Since I was a frequent visitor, frequent होता है जो बार बार हो कोई चीज़, क्योंकि मैं रामा राव के घर आमतौर पर जाया करता था। The girl was quite free with me, इसलिए लड़की मेरे साथ काफ़ी फ्री थी। I completely forgot to mention her name, कहते ओहो मैं आप लोगों को उसका नाम तो बताना पूरी तरह से भूल गया। रत्ना it was, उस लड़की का नाम था Ratna. The very next morning, अगली ही सुबह, I went to their house, मैं उनके घर गया, एंड टोल्ड रामा राव वाइफ, और रामा राव की पत्नी को बताया, I send some butter milk for you, butter मक्खन, बटर मिल्क, लस्सी। मैं आप लोगों के लिए कुछ लस्सी भेजूँगा। Ask Ratna to fetch it. Ratna को कह देना लस्सी लाने के लिए। Ratna came, Ratna I. It was a Friday, शुक्रवार का दिन था। So she was wearing a grand sari, इसलिए रत्ना ने बहुत शानदार साड़ी पहन रखी थी। I told her to sit in a in my room and requested her to sing a song. मैंने रत्ना को अपने कमरे में बैठने के लिए कहा और उससे रिक्वेस्ट किया कि वो एक गाना गाए। आई सेंट फॉर रंगा, और इसी बीच मैंने सेंट फॉर करना होता है बुला भेजना, मैंने रंगा को भी बुला भेजा। While she was singing the song Krishnamurti in front of my eyes, जब रत्ना ये गाना गा रही थी, कौन सा गाना? कृष्णमूर्ति मेरी आँखों के सामने। Ranga reached the door, Ranga दरवाजे पे पहुँच गया। He stopped at the threshold, threshold होता है दहलीज, वो दहलीज पे ही रुक गया। He did not want the singing to stop, क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहता था कि गाना रुके। बट वाज क्यूरियस, क्यूरियस जिज्ञासु, टू सी द सिंगर, लेकिन गाने वाले को या गायक को देखने के लिए वो जिज्ञासु था। केयरफुली, सावधानी से, ही पीप्ड इन, पीप इन करना होता है झांकना, वो अंदर झांका। The light coming into the room was blocked, और कमरे के अंदर आने वाली रोशनी जो थी वो ब्लॉक हुई। ऐसा आमतौर पर होता है कि आप लोग चाहे बाहर की तरफ ध्यान ना भी दें, लेकिन बाहर से कोई आदमी अगर अंदर आ रहा है तो रोशनी रुकने के कारण आपको पता लग जाता है कि दरवाजे पे कोई आदमी है। तो वैसा ही रत्ना के साथ हुआ। Ratna looked up and seeing a stranger, stranger अजनबी, देयर एब्रप्टली, एब्रप्टली तुरंत, स्टॉप्ड। रत्ना ने ऊपर नजरें ऊपर उठा करके देखा तो एक अजनबी को देख करके एब्रप्टली तुरंत वो रुक गई, उसने गाना रोक दिया। लेखक का स्टाइल नरेशन का बहुत खूबसूरत है, तो देखिए किस तरह से वो कहता है। Suppose you buy the best quality mango, मान लीजिए आप बेहतरीन क्वालिटी के मैंगो खरीदते हैं, आम खरीदते हैं। यू ईट इट स्लोली, तो वो उन आमों को आप मज़े मज़े से खाते हैं, धीरे धीरे खाते हैं। सेवरिंग, सेवर करना होता है स्वाद का आनंद लेना, स्वाद चखना। इट्स पील, सबसे पहले आप उसके छिलके का आनंद लेते हैं। Before biting into the juicy, juicy रसीला, फ्लैश, फ्लैश ऐसे मांस को कहते हैं, लेकिन यहाँ गुद्दे के लिए है। आप उस आम के गुद्दे को बाइट करने से पहले, काटने से पहले उसके छिलके का आनंद लेते हैं। You do not want to waste any part of it, क्योंकि आप उस आम का कोई भी हिस्सा वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। Before you take another bite, इससे पहले कि आप एक और बाइट लें, the fruit slips out of your hands, वो फल आपके हाथ, हाथों से स्लिप कर जाए, खिसक जाए and falls to the ground और खिसक के कहाँ गिरे? ज़मीन पे जा गिरे। How do you feel तो आपको कैसा लगेगा? Ranga's face showed the same disappointment disappointment निराशा। When she when the singing stopped Ranga के चेहरे पर भी वही निराशा थी जब गाना रुक गया। You sent for me तो रंगा क्या कहता है? आपने मुझे बुला भेजा? He asked as he came in and sat on the chair जैसे ही वो अंदर आया और कुर्सी पर आकर के बैठा तो वो मुझे पूछता है, आपने मुझे बुलाया था? Ratna stood at a distance Ratna थोड़ी दूरी पर खड़ी थी। हर हेड लोअर्ड उसने सर झुका रखा था। Ranga repeatedly glanced at her glance करना नज़र डालना। रंगा बार बार उसे देख रहा था। वंस our eyes met और इसी बीच मेरी और रंगा की आँखें मिली and he looked very embarrassed और वो बहुत शर्मिंदा हुआ। No one spoke for a long while बड़ी देर तक किसी ने भी कोई बात नहीं की। It was my coming in that stopped the singing let me leave अब फाइनली रंगा बोला है इट वॉज़ माई कमिंग मेरे अंदर आने के कारण गाना रुक गया let me leave मैं चला जाता हूँ। वर्ड्स मियर वर्ड्स अब लेखक अपनी टिप्पणी दे रहा है उसके शब्दों पर, कहते, ओह, शब्द, सिर्फ़ शब्द। The fellow said he would leave but did not make a move वो लड़का कहता है कि वो चला जाएगा, लेकिन वो तो हिला भी नहीं। How can you expect words to match actions in these days of Kalyug किस तरह से कलयुग के इन दिनों में या कलयुग में आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं कि कथनी और करनी एक जैसी हो। Ratna ran inside overcome by shyness shyness शर्मीलापन, शर्मीलेपन के कारण रत्ना अंदर भाग गई। आफ्टर अ वाइल थोड़ी देर बाद रंगा आस्क्ड रंगा ने पूछा who is that girl Swami? Swami, ये लड़की कौन है? Who is that inside the lion wanted to know ओहो, शेर जानना चाहता है कि ये अंदर कौन है? The he goat who had taken shelter in the temple replied बकरा जिसने मंदिर के अंदर शरण ली है, वो उत्तर देता है। क्या उत्तर देता है? यानी कि मैं उत्तर देता हूँ। Does it matter who I am क्या फ़र्क पड़ता है कि मैं कौन हूँ? I am a poor animal मैं एक बेचारा जानवर हूँ who has already eaten nine lions जिसने पहले ही नौ शेरों को खा लिया है। I have vowed vowed करना होता है प्रतिज्ञा करना। टू ईट वन मोर और अब मैंने प्रतिज्ञा की है कि एक और शेर मैं खाऊँगा। टेल मी मुझे बताओ are you mail और फीमेल तुम मेल हो, पुल्लिंग हो या स्त्रीलिंग हो, पुरुष हो या स्त्री। The lion fled the place. Fled flee की सेकंड फॉर्म है। फ्ली होता है भागना, फ्लेड भाग गया। The place in fear it seems, और ऐसा लगता है जैसे कि शेर डर के मारे वहाँ से भाग गया हो। Like the he goat I said, बकरे की तरह मैं बोला। What does it matter to either of us who she is, हम दोनों में से किसी को भी क्या फ़र्क पड़ता है कि वो लड़की कौन है। I am already married, मैं तो पहले से शादीशुदा हूँ। And you aren't the marrying kind, और तुम शादी करोगे नहीं। इसके आगे की कहानी भी बहुत इंटरेस्टिंग है, लेकिन वो हम अगले मॉड्यूल में डिस्कस करेंगे। अब इस मॉड्यूल को एंड अप करने से पहले इसके वर्ड मीनिंग्स पर एक नज़र। एडवांटेज, बेनिफिट, लाभ। असेस्ट, टू फॉर्म ओपिनियन, आंकना। Wand, magic stick. Exchange, give and receive something, अदला बदली। Pleasantries, amusing remark. Generous, willing to give या काइंड, उदार। Considerate, showing concern. Troupe, a company of performers. Admire, to have high esteem, to love. Bite fingers, to nervously await something. Frequent, happening often. Savor, taste and enjoy it to the full. Disappointment, निराशा। Embarrassment, feeling shy because of something, शर्मिंदा होना। वोड, टू स्वीयर, प्रतिज्ञा करना। आज के लिए इतना ही। Thank you.